हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। फाइनली बिहार आईटीआई का जो फॉर्म ऑनलाइन है वो स्टार्ट हो गया है। बीसीसी ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है, उसमें अपने फॉर्म ऑनलाइन को डेट को रिवील किया है और साथ में प्रोस्पेक्टस भी जारी कर दिया है। पंद्रह चार यानी कि आज से फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो गया है। तेरह पाँच दो हज़ार तेईस तक फॉर्म ऑनलाइन होगा और अगर आप फॉर्म भरने में गलती कर देते हैं तो पंद्रह पाँच से सोलह पाँच दो हज़ार तेईस तक इसको सही कर सकते हैं। आपका एडमिट कार्ड जो होगा एक छः दो हज़ार तेईस तक आएगा और एग्ज़ाम जो होगा आपका ग्यारह छः दो हज़ार तेईस को। ये प्रपोज डेट है, ठीक है, एक अंदाज़ा लगा करके कहा गया है कि ग्यारह छः को जो है आपका एग्ज़ाम होगा। आपका एग्ज़ाम का डेट जो है वो आगे भी बढ़ सकता है। ये जब एडमिट कार्ड आएगा तभी कंफर्म हो पाएगा कि आपका एग्ज़ाम जो है वो कब होने वाला है, ठीक है। फॉर्म कैसे ऑनलाइन करना है उस पर मैंने वीडियोस बना दिया है, स्पेशल वीडियो। फॉर्म ऑनलाइन करने के लिए न्यूनतम वर्ष जो है वो चौदह साल होना चाहिए। अगर आपका चौदह साल से कम है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद के लिए उक्त तिथि को न्यूनतम आयु सत्रह वर्ष होना आवश्यक है, ठीक है। किसी मैकेनिकल मोटर व्हीकल एवं मैकेनिकल ट्रैक्टर के लिए सत्रह साल जो है वो होना आवश्यक है, नहीं तो आप फॉर्म जो है वो नहीं भर पाएंगे। फॉर्म भरने का जो शुल्क है वो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले स्टूडेंट के लिए सात सौ पचास रुपया रखा गया है, एससी एसटी के लिए एक सौ है और वहीं डिसेबल कोटा के स्टूडेंट के लिए चार सौ तीस रुपया रखा गया है। फॉर्म ऑनलाइन करने के बाद आप लोग पार्ट ए और पार्ट बी ज़रूर डाउनलोड कर लें, क्योंकि काउंसलिंग के समय आपसे ये सब चीज़ जो है वो मांगा जाएगा। ये कंफर्मेशन पेज इसको हम कह सकते हैं, ये मांगा जाएगा आपसे। आप इसको बाद में भी डाउनलोड कर सकते हैं हार्ड कॉपी, ठीक है। तो फॉर्म ऑनलाइन का वीडियो जो है वो मैंने डाल दिया है। किन्हीं बच्चों को कोई परेशानी होती है काउंसलिंग से रिलेटेड, फॉर्म ऑनलाइन से रिलेटेड, तो हमारे एक्सपर्ट टीम का व्हाट्सएप डिटेल जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप जाइए वहां से कांटेक्ट कीजिए। और जो भी बच्चे हमारे एक्सपर्ट से काउंसलिंग कराना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप के माध्यम से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।